गुड मॉर्निंग दोस्तों घर में कभी-कभी चावल बस जाते हैं उनसे हम पुलाव छोग देते हैं कुछ और राइस रेसिपी बना लेते हैं आज मैं आपके लिए चावल की कैसी रेसिपी लेकर रही हूँ जो खाने के टाइम पर पता ही नहीं चलेगा कि यह चावल से बन लीजिए और आपको मुझे लगता है इतना पसंद आएगा कि आप इसके लिए कभी-कभी चावल बचा लेंगे या फिर चावल जो होते हैं उनको बनाएंगे और इसे बना लेंगे हन जल्दी से बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने एककटोरी चावल लिया है आप ले लीजिए जितना आपको बनाना है बस चावल दोस्तों जादा खिले खिले ना रहा है इस बात का दिहान रखिए चावल थोड़ी से मुलाइम होने चाहिए जिससे वापस में बैंड अच्छे से हो जाए जादा एकदम कड़क चावल जो रहता है और थोड़ा सा यह डाला है एक चमच मैंने ब्रेट क्रम्स डाले आ ब्रेट क्रम्स नहीं है तो कोई बात नहीं आप इसमें कॉन फ्लोर एक चमच डाल दीजे काम हो जाएगा चुथा ही चमच हल्दी पाओडर है हल्दी पाओडर रंग भी देता है और स्वात को भी बहुत अच्छा बना देता है, स्वाधन सार आप नमक मिला लीजिए, बस दोस्तों जादा मसाले नहीं, अब मैंने इसमें एक चमच अपनी हरिय धनी और पुदीने की चटनी आड़ कर दिया, इस चटनी में सभी मसाले रहते हैं, अधन नीबू था वो भी मैंने निचोड़ दिया, दोस्तों चट उसे हमारी बाइंडिंग बहुत अच्छे से बन जाए, गड़ाई में थोड़ा सा तेल डाला, मीडियम फ्लेम पर, अपने जो कटलेट्स थे, वो मैंननको रख दिया, जादा नहीं बस डेट से 2 मिनिट लगेगा, तेल भी बहुत कम लगेगा, इनको अलट-पलट का क्रिस क्रिस्पी सेख लीजे, अगर आपको थोड़े सॉफ्ट पसंद है, तो सॉफ्ट सेख लीजे, क्रिस्पी पसंद है, तो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा जादा समय दीजे, ये क्रिस्पी भी हो जाएंगे, आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये सिख गए है, से इसको मिक्स कर लीजे, अगर आपको लगता है कि वो ठीक से नहीं हो पा रहे हैं, चावल थोड़े सुखे सुखे हैं, तो आप ब्रेट क्रम्स या फिर कॉन फ्लोर की मातरा को कम कर दीजे, एकदम आसा जल्दी बनने वाली चीज है, हमारे चावल जो बचे थे वो भी व साले होते हैं, चटनी का इसमें स्वाद है तो पता भी नहीं चलेगा और ये बहुत स्पाइसी और टेस्टी चटपटे बन जाएंगे, अगर आपके पास चटनी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप हरे धनिये, पोदीना या फिर से फरा धनिया और हरी मिर्ची, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, फिर मिलती हूँ, एक और नहीं रेसिपी तब तक के लिए, थेंक यू